हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं तारम सर एक बार फिर से कक्षा ग्यारहवीं के अर्थशास्त्र विषय को लेकर उपस्थित हुआ हूँ, जिसमें आज हम पढ़ेंगे यूनिट छः के अंतर्गत मुद्रास्फीति कि मुद्रास्फीति किसे कहते हैं और मुद्रास्फीति के कौन-कौन से कारण हैं। तो इस विषय पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए वीडियो को बिना देरी किए हुए हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं मुद्रास्फीति क्या होता है। तो क्या बोलते हैं, मुद्रास्फीति आर्थिक विकास की एक मुख्य समस्या है। अंग्रेजी भाषा की इन्फ्लेशन शब्द का अर्थ है फैलाव या वृद्धि। आ रहा समझना, अंग्रेजी भाषा के जो इन्फ्लेशन शब्द का अर्थ है फैलाव या वृद्धि या बढ़ना, कहना चाहिए कि स्फीति का मतलब। मुद्रास्फीति का अर्थ है सामान्य कीमत स्तर में लगातार वृद्धि तथा मुद्रा की कीमत में लगातार कमी, है ना। मुद्रास्फीति का मतलब क्या होता है, सामान्य कीमत स्तर में लगातार वृद्धि, है ना, कीमतों में लगातार बढ़ना तथा मुद्रा की कीमत में लगातार कमी होना। मतलब कहना चाहिए कि कीमत कीम है ना, वस्तुओं की कीमत तो बढ़ जाएगी लेकिन उस वस्तु को खरीदने के लिए लोगों के पास मुद्रा नहीं रहेगी। आ रहा समझ? तो यही स्थिति क्या कहलाती है, मुद्रास्फीति कहला। आ रहा समझ? यही स्थिति है ना, क्या है ना, वस्तुओं एवं सेवाओं की तुलना में, है ना, वस्तुओं और सेवाओं की तुलना में, है ना, वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें तो बढ़ जाएगी, है ना, कीमतें बढ़ जाएगी, लेकिन उन वस्तुओं को खरीदने के लिए हमारे पास मुद्रा नहीं रहेगी। तो यही स्थिति क्या कहलाएगी, मुद्रास्फीति की स्थिति कहलाती है। सामान्यतः कीमत स्तर में वृद्धि का कारण है विद्यमान कीमतों पर उपलब्ध पूर्ति की तुलना में वस्तुओं और सेवाओं की मांग का अधिक होना। इस मुद्रास्फीति की विवेचना अक्सर स्फीति खाई के रूप में की जाती है। दूसरे शब्दों में अगर हम बात करें, यह कहा जा सकता है कि मुद्रास्फीति वह समान परिस्थिति है जिसमें मुद्रा का मूल्य गिरता अथवा वस्तुओं की कीमतें बढ़ती है। मुद्रा का मूल्य कैसा होता है, गिरता है और वस्तुओं की कीमतें बढ़ती हैं। मुद्रास्फीति के कारण लोगों की वास्तविक आय में भी कमी होती है। मुद्रास्फीति के कारण लोगों की जो आय है क्या हो जाती है, घट जाती है। अध्याय में भारत में मुद्रास्फीति संबंधित कुछ मूलभूत विषयों की व्याख्या की गई है। तो आइए, ये हो गया मुद्रास्फीति, है ना, समझ आया मुद्रास्फीति क्या होता है। मुद्रास्फीति से आशय उस अवस्था से है जिसमें क्या होता है कि वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें बढ़ जाती है, है ना, और मुद्रा की जो मात्रा है क्या हो जाती है, घट जाती है, है ना। मुद्रा की मात्रा घट जाती है और वस्तुओं और सेवाओं की कीमतें बढ़ जाती है, यही क्या कहलाती है, मुद्रास्फीति कहलाती है। आइए आगे हम पढ़ते हैं भारत में मुद्रास्फीति के कारण या मुद्रास्फीति के कारण। तो भारत में मुद्रास्फीति के लिए अनेक कारण उत्तरदायी हैं, जिन्हें मोटे तौर पर दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है मांग पक्ष के कारण और दूसरा है पूर्ति पक्ष के कारण। तो मांग पक्ष के कारक में हम सबसे पहला देखते हैं जनसंख्या में वृद्धि, है ना। तो मुद्रास्फीति का सबसे पहला कारण क्या है? जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि का होना है। सन उन्नीस सौ इक्यावन में देश की जनसंख्या छत्तीस दशमलव एक करोड़ थी, जो बढ़कर सन 2001 तक लगभग एक सौ दो दशमलव सात करोड़ पहुंच चुकी है। जनसंख्या वृद्धि के अनुरूप वस्तुओं व सेवाओं के उत्पादन में वृद्धि नहीं हुई है, जिससे मूल्यों में क्या हुई है, लगातार वृद्धि होती जा रही है। तो ये सबसे पहला कारण हो गया जनसंख्या में वृद्धि, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं मुद्रा पूर्ति में वृद्धि, है ना, मतलब मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि करना, है ना। मूल्य वृद्धि का सबसे महत्वपूर्ण कारण मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि है। विगत 50 वर्षों में 34 गुने से भी अधिक मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि हुई। जिस अनुपात में मुद्रा पूर्ति में वृद्धि हुई उस अनुपात में उत्पादन नहीं बढ़ा है, जिससे कीमतों में वृद्धि हुई है, ठीक है। तो भारत में मुद्रास्फीति का दूसरा प्रमुख कारण क्या है? मुद्रा की पूर्ति में वृद्धि का होना, ठीक है। अब तीसरा देखते हैं निजी व्यय में वृद्धि। निजी व्यय, है ना, तो निजी व्यय निजी उपयोग तथा निजी विनियोग के कारण बढ़ता है, जिससे अर्थव्यवस्था में वस्तुओं तथा सेवाओं की मांग बढ़ने के कारण कीमतें बढ़ती है। विगत वर्षों में लोगों की आय बढ़ने व व्यावसायिक दशाएं अनुकूल होने के कारण निजी उपयोग व विनियोग दोनों ही बढ़े हैं, जिससे भी कीमतें बढ़ गई हैं। तो इस तीसरा कारण हो गया मुद्रास्फीति का। उसके बाद अपन चौथा कारण देखते हैं विदेशी विनिमय रिजर्व में वृद्धि, है ना। तो 1970 के दशक में उत्तरार्ध तथा 1980 के दशक के पूर्वार्ध में विदेशी विनिमय रिजर्व में आशातीत वृद्धि हुई है, जिससे भी मुद्रास्फीति बढ़ गई है। अगला देखते हैं सरकार द्वारा आंतरिक ऋणों की अदायगी, है ना। तो जब सरकार क्या करती है, आंतरिक ऋणों की अदायगी करती है, है ना। जब सरकार आंतरिक ऋणों की अदायगी करती है तो लोगों की क्रय शक्ति क्या हो जाती है, बढ़ती है, है ना। ऋण की जो वापस कर देते हैं तो लोगों की जो क्रय शक्ति है या वस्तुओं खरीदने की शक्ति क्या होती है, बढ़ जाती है, जिसका उपयोग वस्तुओं तथा सेवाओं को की खरीदारी में किया जाता है। इससे मुद्रा स्फीति हो जाती है, ठीक है। अगला है काला धन व संग्रह की प्रवृत्ति। देश में काले धन एवं संचय की प्रवृत्ति ने चोर बाजारी, मुनाफाखोरी, सट्टेबाजी आदि प्रवृत्तियों को बढ़ाया है, जिससे आवश्यक व कृत्रिम मूल्य वृद्धि को प्रोत्साहन मिलता है। अब अगला है छठवां घा-, सातवां घाटे की वित्तीय व्यवस्था, है ना। तो मुद्रास्फीति का एक बड़ा कारण क्या है, घाटे की वित्तीय व्यवस्था। कैसे घाटे की वित्तीय व्यवस्था? भारत में सरकार घाटे के बजट की प्रस्तुति पर नए नोट छापने की नीति अपनाती है, है ना। यह घाटे को पूरा करने के लिए किया जाता है। घाटे की अर्थव्यवस्था तथा मुद्रास्फीति का सीधा संबंध है, अतः मूल्य स्तर को नियंत्रण में लाने के लिए घाटे के बजट का सिलसिला तोड़ना आवश्यक है।
अब हम दूसरा देखते हैं पूर्ति पक्ष के कारण, है ना। ये पूर्ति पक्ष किस प्रकार मुद्रास्फीति का कारण है उसको देखते हैं। तो देखें, पहला कृषि उत्पादन में कमी, है ना। भारत में मुद्रास्फीति का एक बड़ा कारण क्या है? कृषि उत्पादन में कमी का होना है, है ना। भारत एक कृषि प्रधान देश है, परंतु यहाँ कृत्रिम सिंचाई साधनों का अभाव है। आज भी कृषि मानसून पर निर्भर है। मानसून के असफल होने से कृषि उत्पादन में कमी होती है और मूल्यों में क्या हो जाती है? वृद्धि होने लगती है। तो इस प्रकार भी भारत में मुद्रास्फीति का एक बड़ा कारण है। उसके बाद दूसरा कारण औद्योगिक उत्पादन में कमी होना, है ना। उद्योगों की उत्पादन शक्ति भी कम हो जाती है, है ना, जिसके कारण भी भारत में मुद्रास्फीति बढ़ने लगती है, है ना। मतलब उद्योगों के जो उत्पादन है वो कम हो जाएगा। अब जब उत्पादन कम है तो पूर्ति भी कम हो जाएगी, है ना। और जब पूर्ति कम हो जाएगी तो कीमत क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। तो ये भी मुद्रास्फीति का कारण है। उसके बाद लागत में वृद्धि, है ना। तो मुद्रा प्रसार से उत्पादन लागत में वृद्धि होती है, कच्चे माल के मूल्यों में भी वृद्धि होती है और जीवन यापन की वस्तुओं की मूल्य वृद्धि के कारण मजदूरी में वृद्धि करनी पड़ती है। इस प्रकार उत्पादित वस्तुओं की लागत बढ़ जाती है, फलतः मूल्यों में वृद्धि हो जाती है, ठीक है। इसके बाद और है उचित वितरण व्यवस्था का अभाव, ठीक है। उचित वितरण व्यवस्था का अभाव, ठीक है। वितरण मतलब ठीक प्रकार से वितरण न कर पाना। हमारे देश में उत्पादित वस्तुएं उचित मूल्यों पर उपभोक्ता तक नहीं पहुंच पाती, जिसका एक मुख्य कारण उचित वितरण व्यवस्था का अभाव है। दोषपूर्ण वितरण व्यवस्था का प्रभाव भी मूल्यों पर बहुत गहरा पड़ता है। लास्ट हम देखते हैं विदेशों में कीमत वृद्धि का प्रभाव। जब विदेशों में हो रही मूल्य वृद्धि का प्रभाव भी हमारे देश में पड़ता है, जिसके कारण मूल्य में वृद्धि देखी जा सकती है। उदाहरण के लिए पेट्रोलियम पदार्थ, ठीक है। तो आइए आज के लिए आज हम क्या पढ़े कि भारत में मुद्रास्फीति किसे कहते हैं और मुद्रास्फीति के कौन-कौन से कारण हैं, उसको हम पढ़े, है ना। तो बस आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।